नमस्कार मैं पुषपांजली तिवारी और आप देख रहे हैं पप्लिकेश्या निउस वब्त हो चलाया है हर्याना की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का पहली खबर की ओर बढ़ते हैं हर्याना विधान सबा चुनाव के दोरान मुख्य मंतरी नायब सेनी और राहूल गांदी के बीच सोशल मीडिया पर जुबानी जंग छिड़ गई है नायब सेनी ने कॉंग्रेस पर वंचित फिरोधी होने का आरोप लगाते हुए कहा कि वे पर्ची खर्ची से यूबाओं के भविश्य का सौधा कर रहे हैं वही राहूल गांदी ने पलटवार करते हुए यूबाओं के विदेश चाने के मुद्दे को उठाया है दूसी खबर की ओर चलते हैं और अपने प्रत्याक्षियों के लिए बोट मांगे अगली खबर की ओर रुख करते हैं रंजीत चोटाला की मंत्री मंडल से छुट्टी हो गई है उन्होंने विदायक के रूप में कारेकाल पूरा नहीं किया रंजीत चोटाला ने इस्तीफे की घोशना की थी लेकिन त्याग पत्र नहीं दिया अब उनकी सभी सुविधाएं वापस ली जाएंगी आपको बता दे कि रंजीत चोटाला रनिया से निर्दलिय चुनाव लड़ रहे हैं हमारी अगली खबर सोनिपत से आ रही है रोतक पानिपत हाईवे सित रोड के पास खड़े ट्रक में एक कार जाट अगराई जिससे एक व्यक्ति की मौत और चार अन्य घायल हो गए बरोदा थाना के पुलिस ने गरतना स्तल का निरक्षन किया और मामला दर्श कर मामले की जाँच शुरू करती है कहा जा रहा है कि हाथ सा ट्रक के इंडिकेटर ना जलाने की वज़े से हुआ है आखरी खबर के ओर बढ़ते हुए आपको बताना चाहेंगे कि हर्याना मुख्यमंद्री नायब सिंग सैनी ने मंगलवार को फरीदाबाद के तिगाव और एननाईटी विधान सबा सीट पर भाजपा प्रत्याक्षियों के लिए चुनाफ प्रचार करने पहुचे इस दोरान उन्होंने नू के फिरोजपुर जिरका सीट से कॉंग्रेस उमिद्वार मामन खान पर करारा हमला बोला सीएम नायब सिंग सैनी ने कहा कि मामन खान अपनी चिंता करे समय बताएगा किसकी लिस्ट बननी है ऐसी ही बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहे ये पब्लीकेशिया नियूस के साथ धन्यवाद